Everyone, welcome to digital GK classes. तो ये जो 20 जनवरी को जो पेपर हुआ था ना, उसका आंसर मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। और जो भी ये क्वेश्चंस मेरे पास जिस लोगों जिसने भी भेजा उन सभी का दिल से शुक्रिया। सबसे पहले तो एक चीज़ बताना चाहूँगी कि जो क्वेश्चंस मेरे पास आते हैं मैं वही डिस्कस करती हूँ। अब मैं तो पेपर देने नहीं जाती हूँ, इसलिए मुझे तो पता ही नहीं चल पाता कि कैसा क्वेश्चन पूछा गया है। तो अब आपके आप बताना कि ये जो भी क्वेश्चंस मैंने आप सभी को बताया ये एग्जाम में पूछा था या नहीं, क्योंकि जो भी स्टूडेंट्स मुझे भेजते हैं मैं वो सोचती हूँ कि उसका आंसर बता दूँ ताकि आने वाले समय में आपका हेल्प हो जाए, ठीक है ना। और चलो बस देखते हैं कैसा पेपर था। वैसे कल का पेपर ठीक था, ईवीएस में ही कुछ क्वेश्चंस बाहर से थे। तो पहला क्वेश्चन है कि त्यौहार जिस ये था कि ऐसा कौन सा त्यौहार है जिसमें महिला जो है छत पर जाकर चांद को देखती है, तो वो है करवा चौथ, ठीक है। ये तो पता नहीं, ये पूछा, हाँ पूछा तो होगा ही, तभी तो बच्चे भेजते हैं। और एक लाइक कर दीजिएगा अगर आपको सच में वीडियो पसंद आती है, और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजा देना ताकि मेरी जो क्लासेस होती है ना उसके नोटिफिकेशंस मिलते रहें, ठीक है ना। क्योंकि मैं हर दिन ऐसे ANALYSIS वाली वीडियो दोपहर में डाल देती हूँ कि आज ये क्वेश्चंस पूछा गया है, उसके अगले दिन मैं आपको आंसर बता देती हूँ। और अगर आपको उसी दिन आंसर चाहिए तो वो भी कमेंट कर देना, मैं वो भी लाने की कोशिश करूँगी। तो ये पहला तो बहुत आसान था कि सबको पता है कि करवा चौथ में छत पे जाके, छत पर जाते हैं लोग और चांद को देखते हैं। अब ये दूसरा क्वेश्चन देखिए कि अंतरिक्ष में छः महीने से ज़्यादा कौन रहा था। इस और इनका तो चैप्टर में इनका पूरा लिखा हुआ स्टोरी है, सुनीता विलियम्स 195 डेज रही थी सबसे ज़्यादा। अच्छा, ये बाजरा वाला मैंने कल देखा था Telegram पे भी लोग बहुत पूछ रहे थे, इसका मतलब ये क्वेश्चन आया हुआ है। बाजरा का कौन सा भाग कूटा जाता है? देखो बीज जो है कूटा जाता है, उसके दानों का जो है आटा पिसवा कर लोग खाते हैं, बट कूटा किसको जाता है? बीज को कूटा जाता है, ठीक है ना। उसमें बीज था, तना था, दाना था, ऑप्शंस में थे शायद, बट कूटने वाला बीज है। वाष्पीकरण, ये साइंस से क्वेश्चन पूछा था और ये लोगों को बाहर से लगा है। वाष्पीकरण सबसे धीमी कब होगी, ये क्वेश्चन ऐसा पूछा था। तो जब उसका जो सरफेस एरिया है ना, सतह क्षेत्र और जो उसका टेम्परेचर है दोनों घटता है, तब वो सबसे धीमी हो जाती है। सतह क्षेत्र और तापमान दोनों घटता है। ये भी Telegram पे पूछा था आप लोगों ने, शाकाहारी जानवर और शायद सर्वाहारी था या शाकाहारी था, अब जो आया था मैं बता देती हूँ। देखो शाकाहारी मतलब जो केवल प्लांट्स, मतलब जो केवल वेज वेजिटेबल्स ये सारी चीज़ें खाते हैं या प्लांट्स केवल खाते हैं, उसको बोलते हैं शाकाहारी। गाय, घोड़ा, खरगोश। और अगर सर्वाहारी पूछा हुआ, कार्निवोरस जिसे बोलते हैं, तो वो क्या करते हैं ना, वो मांस मछली भी खाते हैं और ये प्लांट्स, मतलब वो दोनों चीज़ें खाते हैं, ठीक है। तो आप इससे भी डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। तो शाकाहारी तो मैंने बता दिया, गाय, घोड़ा, खरगोश। और अगर सर्वाहारी भी पूछा हुआ हो या फिर आया आएगा एग्जाम में तो याद रखना, जो लोग मतलब जो वेज भी खाते हैं नॉन वेज दोनों चीज़ें मिक्स खाते हैं, या जानवर में जो प्लांट्स भी खाएंगे और ये मांस मछली भी खाएंगे, उसको बोलते हैं सर्वाहारी। मानव निर्मित आपदा, ये है भूस्खलन। अब ये आप कंफर्म करना ये क्वेश्चन पूछा था या नहीं, मेरे पास क्वेश्चन आया था तो मैंने इसका आंसर बता दिया, मानव निर्मित आपदा भूस्खलन।
एक ये क्वेश्चन पूछा था कि घर, वो कौन से घर होते हैं जो सर्दी गर्मी बरसात से हमको बचाते हैं। देखो गर्मी मिट्टी के घर बने घर, आपको पता है मिट्टी के बने घर वहाँ पे राजस्थान बनाते हैं ना गर्मी से बचाने के लिए। पत्थर और लकड़ी के बने घर जिनकी छतें ढालू होती हैं ताकि जो बारी बारिश होती है वो एकदम ऐसे ढालू स्लोप तरीके से बनाते हैं कि पानी वहाँ पे रुके ना, नीचे चलाए। तो ये बरसात के मौसम में, बरसात जहाँ पे ज़्यादा होती है वहाँ पे बनाते हैं लोग सर्दी गर्मी। तो ऐसे ये वाले सारे ऑप्शन सही हो सकते हैं। तो आप बताइए ये क्वेश्चन आया था या नहीं? हाँ, मेरे पास क्वेश्चन आया हुआ था कि ये घर बताइए जिसमें सर्दी गर्मी दोनों से हमें बचाए। बट यस, अगर नहीं भी आया हो तो भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछ सकता है। अच्छा ये एक देखो, एक मैप से क्वेश्चन पूछा था कि भारत की राजधानी दिल्ली है, ठीक है। मान लो आपने दिल्ली को बीच में रखा है, मैप जरूर देख लेना, दिल्ली सॉरी दिल्ली को बीच में रखे तो लखनऊ, लखनऊ और चंडीगढ़ इसकी दिशा बतानी है। तो अगर आपने मैप देखा हो तो लखनऊ, अगर दिल्ली को आप बीच में रख रहे हो तो लखनऊ जो है पूर्व दक्षिण में होगा और चंडीगढ़ जो है वो उत्तर पश्चिम दिशा में होगा। ओके, तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। घटपड़ी पौधा यानी पैंथिस वो शिकार क्यों करता है, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, ईवीएस के नोट्स में दिया होगा आपके एनसीईआरटी की बुक्स में। नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए क्या करते हैं, ये शिकार करते हैं। और हाँ, जो कल मैंने एक क्वेश्चन पूछ बताया था ना अभाज्य संख्या, मैं ना क्वेश्चन में विषम लिखना भूल गई, बट आप सभी का धन्यवाद कि आप सभी ने आंसर मुझे बताया, तो मुझे रिकॉल हुआ कि मैंने क्वेश्चन गलत लिख दिया था, इसी वजह से आंसर आप लोग बोल रहे थे ना कि 25 होगा, मैंने विषम लिख दिया था, इसी वजह से मैंने 24 बताया था। बट फिर भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि जो दो होता है ना हमारा, दो हमारी सम संख्या है, और जब विषम पूछता है, विषम अभाज्य संख्या जब पूछेगा, विषम मतलब ऑड, तो उसमें आप दो को तो रख ही नहीं सकते हो ना, क्योंकि ये तो सम अभाज्य संख्या है, इस वजह से इसका आंसर 24 मैंने बताया था, ठीक है ना, जो मैंने एक से क्वेश्चन लिखा था वो वाले। चलो वो वाली वीडियो देख नहीं देखा होगा तो जरूर देखना क्योंकि क्वेश्चंस रिपीट होंगे ही वैसे भी। अब ये देखो क्वेश्चन है कि प्रथम पांच अभाज्य संख्या का औसत है। बहुत आसान है अभाज्य संख्याओं का औसत निकालना। सबसे पहले पता होना चाहिए अभाज्य संख्या किसे बोलते हैं, जो अपने टेबल अपने ही नंबर से कटे, दो तीन पाँच सात ग्यारह, एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच हो गए अभाज्य संख्या। अब इनको जोड़ लो, जोड़ने पे क्या आएगा अट्ठाईस, और जितने भी नंबर्स होते हैं ना उससे डिवाइड कर देते हैं, औसत निकालने का तरीका है ये। तो आप जैसे इसको डिवाइड करोगे फाइव पॉइंट सिक्स होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मेरे पास स्टूडेंट ने भेजा था तो मैंने सोचा ये भी डिस्कस कर लेते हैं। तो ये है ANALYSIS वाली वीडियो, और आप लोग देखोगे तो पाँच हज़ार बट लाइक सौ भी नहीं होता है। बस इस चीज़ का बुरा लगता है कि एक लाइक कर दोगे तो बस मुझे अच्छा लगता है कि ये जो मेहनत है वो सफल रहा है और आप लोगों को पसंद आ रहा है वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और आज की भी ANALYSIS जरूर देखना, एक बजे तक आई जाती है। Thanks for watching.